सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 92 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। ये जो worksheet है विंटर वेकेशंस के बाद आपकी 16 जनवरी की worksheet आई है बच्चों, ठीक है। आपकी विंटर वेकेशंस अच्छी होंगी, सभी बच्चे अच्छे से होंगे। तो अब आप स्टडी जो है हम शुरू करेंगे क्योंकि वेकेशंस भी सबने इंजॉय कर ली अपनी। तो आज हम इस worksheet को सॉल्व करते हैं बच्चों, जो 16 जनवरी 2021 की worksheet है, क्लास सिक्स से एट्थ तक के बच्चों की worksheet है ये, और विषय है इसका हिंदी। तो विद्यार्थी अपना नाम भी लिख लेंगे और कक्षा अध्यापक का नाम लिख लेंगे बच्चों। तो क्वेश्चन नंबर वन है बच्चों, नीचे दिए गए चित्रों में दर्शाए गए कार्यों को ध्यानपूर्वक देखकर हाँ या नहीं लिखकर बताइए कि हमें ऐसा करना चाहिए या नहीं। तो हमें पहले चित्रों को ध्यान से देखना है बच्चों कि उसमें दिखाया हुआ क्या है, फिर हमें हाँ या नहीं में उत्तर देना है। तो देखिए जैसे ये पहला चित्र है, यहाँ पर क्या दिखाया हुआ है कि प्लास्टिक की पॉलीथीन में सामान ले रहे हैं और दे रहे हैं, ठीक है। तो ये नहीं करेंगे क्योंकि हमें प्लास्टिक की पॉलीथीन का यूज़ ही नहीं करना चाहिए, कोई अदर सब्सटीट्यूट यूज़ करना चाहिए इसकी जगह, कोई कोई अन्य विकल्प, ठीक है। यहाँ पर भी यही दिखाया हुआ है सामान, तो ये भी नहीं, ठीक है, हम नहीं लिख देंगे। यहाँ पर देखिए बच्चों, इस चित्र में दिखाया हुआ है कि ये लेडी जो है ये कचरा फेंक रही है यहाँ पर नदी में, ठीक है, और प्लास्टिक की पॉलीथीन का भी यूज़ कर रही है, तो यहाँ भी हम क्या लिख देंगे, नहीं लिख देंगे, ठीक है, क्योंकि ये भी गलत है। अच्छा, अब यहाँ पर ये क्या कर रहे हैं, ये लोग सफाई कर रहे हैं यहाँ पर जो आसपास होता है, जहाँ पर पानी होता है उसके आसपास के एरिया की, नदी के आसपास के एरिया की सफाई कर रहे हैं, तो ये ठीक है, तो हम यहाँ हाँ लिख देंगे। अच्छा, ये भी गलत है क्योंकि ये भी खाने पीने की चीज़ या कुछ गंदगी फेंकते हैं अगर यहाँ पर, तो ये भी गलत है, नदी में हमें इस तरह से नहीं फेंकना चाहिए, तो हम यहाँ पर नहीं लिख देंगे। और यहाँ पर क्या दिखाया है बच्चों, यहाँ पर देखिए कुछ प्लास्टिक की पॉलीथिन की जगह थैलों का यूज़ किया गया है ना, अदर सब्सटीट्यूट यूज़ किए गए, तो इसमें हम हाँ लिख देंगे। तो ये तो हमने आंसर दे दिया क्वेश्चन नंबर वन का, हाँ या नहीं में, ठीक है, पहले में नहीं, दूसरे में नहीं, तीसरे में नहीं, चौथे में हाँ, पांचवे में नहीं, छठे में हाँ। अब क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर टू है बच्चों, नीचे दिए गए संकेतों के आधार पर उनके सामने सही उत्तर लिखिए। तो यहाँ देखिए संकेत है, यहाँ आपको उत्तर देने। तो पहला है क्वेश्चन, ये देख लेते हैं, दिल्ली में जल का प्रमुख प्राकृतिक स्रोत। तो दिल्ली में जल का क्या प्रमुख प्राकृतिक स्रोत है वो हमें बच्चों यहाँ लिखना है, तो हम यहाँ लिख देंगे अपना आंसर नदी, ठीक है। अब सेकंड है, इसमें हमारी लापरवाहियों के कारण प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। क्या प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है? प्रदूषण। ठीक है, तो हम प्रदूषण लिख देंगे। अब देखिए, इसमें रहने वाले जीव हैं, इसमें रहने वाले जीव कैसे हैं? जलीय, तो हम यहाँ जलीय लिख देंगे क्योंकि जो जल में रहते हैं वो जीव कैसे कहलाते हैं? जलीय जीव कहलाते हैं। अब चौथा है, जलीय जीवों और पर्यावरण के लिए जल की प्रदूषित स्थिति है, तो हाँ लिख देंगे हम, क्योंकि हाँ वो तो है ही। ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर टू भी हो गया बच्चों। अब बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री, इसमें क्या पूछा हुआ है? दिल्ली प्रदेश की प्रमुख नदी का नाम लिखिए। ठीक है, एक तो हमें ये बताना है और अपने परिवारजनों के साथ इस बारे में चर्चा कीजिए कि हम इसमें बढ़ते हुए प्रदूषण की रोकथाम के लिए क्या-क्या कर सकते हैं और उन उपायों को लिखिए। तो देखिए इसका आंसर हम बच्चों लिख देंगे यहाँ से, दिल्ली प्रदेश की प्रमुख नदी का नाम यमुना है। ठीक है, पहले तो हमने ये उत्तर दे दिया। अब हम लिखेंगे, हम यमुना नदी में बढ़ते हुए प्रदूषण की रोकथाम के लिए निम्नलिखित उपाय कर सकते हैं, जैसे फर्स्ट पॉइंट डालकर लिख देंगे, हमें नदियों में कूड़ा करकट नहीं डालना चाहिए। ठीक है, सेकंड पॉइंट हम लिख देंगे, हमें नदियों में मृत जानवरों को नहीं डालना चाहिए। कुछ लोग मरे हुए जानवरों को भी डाल देते हैं, ऐसा भी नहीं करना चाहिए। ठीक है, हमें उद्योगों से निकले हुए कचरे को या रसायन को नदियों में जाने से रोकना चाहिए। कोई और निपटान का उपाय सोचना चाहिए, लेकिन नदियों में नहीं जाने देना चाहिए। फोर्थ पॉइंट लिखेंगे, नदी नालों के गंदे पानी को भी नदियों में जाने से रोका जाना चाहिए। और लास्ट पॉइंट लिखेंगे बच्चों हम, हमें प्लास्टिक के स्थान पर जूट का प्रयोग करना चाहिए या किसी अन्य विकल्प का प्रयोग करना चाहिए। जूट के थैले का भी प्रयोग कर सकते हैं या कोई इसके अलावा भी कोई अन्य विकल्प का यूज़ कर सकते हैं जो हमारे पर्यावरण को हानि ना पहुंचाता हो। ठीक है, क्योंकि प्लास्टिक बहुत हानिकारक है, हमारे लिए भी है और जो नदियों में जलीय जीव होते हैं उनके लिए भी हानिकारक है और जो पृथ्वी पर जीव होते हैं उनके लिए भी, जो एनिमल्स होते हैं उनके लिए भी। कभी-कभी वो क्या करते हैं कि कूड़े कचरे में से प्लास्टिक की पॉलीथीन को खा लेते हैं और फिर उनकी डेथ हो जाती है। तो ये हम लिख सकते हैं बच्चों, ये पांच उपाय। ठीक है, और हम नदी का नाम भी लिख देंगे। तो ये हमारा आंसर हो गया और हमारी worksheet भी सॉल्व हो गई है। ठीक है, आप लोग ये अपनी worksheet कर लेना, सिक्स टू एट्थ के सभी बच्चों की worksheet है कॉमन। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट worksheet के साथ। Okay students, thanks for watching.